Hello friend, welcome to SD tutorial YouTube channel. Friends, हम लोग POLITICAL SCIENCE के प्रैक्टिस सेट को सॉल्व कर रहे हैं। इसका बाईसवां पार्ट है जो आपके TGT PGT exam के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। इसके पहले का वीडियो आप अगर, अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा और बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आज का पहला प्रश्न देखते हैं। दसवां नंबर प्रश्न है, प्रशासन के लिए आवश्यक तत्व नहीं है, नहीं पूछ रहा है। तो प्रशासन के लिए आवश्यक तत्व तो क्या होता है? तो विशेष उद्देश्य होता है, संगठन होता है, ठीक है। किसी उद्देश्य के लिए ही जो है प्रशासन को बनाया जाता है और उसको संगठित किया जाता है और उसमें सहयोग की भावना होती है, ठीक है। प्रशासन में जन सहभागिता नहीं होती है, ठीक है। कोई जो प्रशासन बनाया जाता है उसमें जब कोई जन सहभागिता नहीं होती है। तो सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, प्रशासन के लिए आवश्यक तत्व जन सहभागिता नहीं है, ठीक है। ग्यारह नंबर प्रश्न है और इम्पॉर्टेंट प्रश्न है, प्रिंसिपल ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ग्रंथ के रचयिता कौन है? प्रिंसिपल ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के ग्रंथ के रचयिता हैं जो है डब्ल्यू एफ बिलोबी, ठीक है। यहाँ से दो प्रश्न पूछे जाते हैं आपको कंफ्यूज करने के लिए। यहाँ पे ये सही हो जा रहा है और एक प्रश्न इसी तरह से है, यहाँ पे देख लीजिए आप लोग, पॉलिटिक्स एंड एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है, पॉलिटिक्स एंड एडमिनिस्ट्रेशन के हैं तो ये गुड नाउ है, फ्रैंक जे गुड नाउ है, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों जो है कंफ्यूजन आप लोग दूर कर लीजिएगा। यहाँ पे है politics and administration Frank J Goodnow है, और यहाँ पे जो है प्रिंसिपल ऑफ, प्रिंसिपल ऑफ है, ठीक है, principle of public administration W F Willoughby हैं, ठीक है। और इन दोनों प्रश्नों को दे देता है और इधर मिलान करने के लिए भी दे देता है, ऐसा कई बार प्रश्न आया है, ठीक है। तो इन दोनों को आप लोग याद रखिएगा, प्रिंसिपल ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। तेरह नंबर प्रश्न है ideas and issues in public administration. इन तीनों प्रश्नों को आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। और, और देख लीजिए यहाँ पे आइडियाज एंड लग गया है, इशूज इन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, इस पुस्तक की रचना कौन है? तो इसके रचनाकार हैं जो है ड्वाइट वाल्डो, ठीक है, ड्वाइट वाल्डो। इन तीनों पुस्तकों का नाम आप लोग जरूर याद रखिएगा, कोई वेरी इंपॉर्टेंट है, तीनों में से एक आना ही आना है, ठीक है। या तो तीनों को दे देगा और मिलान करने के लिए दे देगा इस तरह से, ठीक है। तो तीनों ही आप लोग याद रखिएगा। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है, लोक प्रशासन शब्दबंध लोक से क्या अभिप्राय है? लोक प्रशासन में जो है लोक से क्या अभिप्राय होता है? तो उसका अभिप्राय सरकार से होता है, ठीक है। सरकार का शासन या लोक प्रशासन को सरकार का शासन भी कहते हैं। लोक से सरकार हो जाएगा, प्रशासन से शासन, ठीक है। तो लोक का अर्थ होता है सरकार, तो डी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, प्रशासन का अर्थ उन सभी क्रियाओं से है जिनका संचालन एक निश्चित क्षेत्र, नीति अथवा नीतियों के क्रियान्वयन से होता है और इस प्रकार जो है तकनीकी वर्ग, लिपिक वर्ग, प्रबंध वर्ग, श्रमिक वर्ग के समस्त कार्यों को मिल मिलाकर के प्रशासन की संज्ञा प्रदान की जाती है। इस विचारधारा को प्रशासन का क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है एकीकृत दृष्टिकोण कहा जाता है, ठीक है, एकीकृत दृष्टिकोण कहा जाता है, ठीक है। जब सबको मिला दिया जाए, ठीक है, तकनीकी वर्ग, लिपिक वर्ग, प्रबंधक वर्ग, श्रमिक वर्ग, सभी समस्त कार्यों को मिलाकर के जब प्रशासन की संज्ञा दी जाती है तो इसको एकीकृत दृष्टिकोण कहा जाता है, ठीक है। जब कोई एक संगठन मिलाकर के कार्य किया जाता है तो प्रबंध के तौर पे हो जाता है तो वो प्रबंधात्मक हो जाता है, ठीक है। और जब क्रम वाइज स्टेप वाइज कार्य होता है तो वो नौकरशाही की दृष्टि से देखी जाने लगती है, ठीक है। और जब सामाजिक सामाजिक प्रशासन का रूप देख लेता है, समाज में एक छोटे स्तर पर जो है प्रशासन का कार्य चलाया जाता है तो मानव संबंध दृष्टिकोण हो जाता है, ठीक है। और जो सबको मिला लिया जाता है तो एकीकृत हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है बी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। सोलह नंबर प्रश्न है, किसने आज के युग को किसने आज के युग को जो है अतिमारकता, ठीक है, द एज ऑफ ओवरकिल कहा है? किसने आज के युग को अतिमारकता, एज ऑफ द ओवरकिल कहा है? तो इसको कहा था मैक्स लर्नर ने, ठीक है, मैक्स लर्नर ने। तो डी ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। सेवेंटीन नंबर क्वेश्चन है, राष्ट्रीय हित अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का, राष्ट्रीय हित अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का क्या है? तो लक्ष्य है, ठीक है। जो राष्ट्रीय हित होता है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का एक लक्ष्य होता है, ठीक है। तो सी ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। जब अपने देश की व्यवस्था को सुधारने के लिए, अपने देश को आगे बढ़ाने के लिए कोई कार्य किया जाता है विदेशों, विदेशी राजनीति के द्वारा, ठीक है, इस तरह से शार्ट उदाहरण में आप लोग समझ लीजिए। तो वहाँ पे जो है क्या होता है, एक हम लक्ष्य निर्धारित करके किसी से हम समझौता करते हैं, ठीक है, अंतर्राज्य कूटनीति करते हैं एक तरह से समझ लीजिए, ठीक है। तो वहाँ पे हमारा मुख्य क्या हो जाएगा, तो लक्ष्य हो जाएगा, ठीक है। तो सी ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा।
एट्टी नंबर क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का महत्वपूर्ण तत्व नहीं है। तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का जो है महत्वपूर्ण तत्व क्या नहीं होता है? तो शांति अनुसंधान नहीं होता है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में शांति का शांति का कोई विषय ही नहीं रहता है, ठीक है। हमेशा भेदभाव, लड़ाई झगड़ा है, ठीक है। उसमें राष्ट्रीय हित होता है, संघर्ष तो होता ही है, शक्ति का प्रयोग किया ही जाता है, ठीक है। तो वहाँ शांति का कोई अनुसंधान नाम का कोई चीज़ ही नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पे नहीं पूछा है तो आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नाइनटीन नंबर क्वेश्चन है, किसने कहा है कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति राष्ट्रों के बीच निरंतर होने वाले शक्ति संघर्ष के अतिरिक्त कुछ नहीं है? तो बहुत ही महत्वपूर्ण कोटेशन है ये, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति राष्ट्रों के बीच निरंतर होने वाले शक्ति संघर्ष के अतिरिक्त कुछ भी नहीं है। तो इसको कौन कहा था? तो मार्गनथाउ ने कहा था, ठीक है। सी ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है, किसने कहा कि राष्ट्रों की विदेश नीति का अध्ययन अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अध्ययन का महत्वपूर्ण पक्ष है? राष्ट्रों के विदेश नीति का अध्ययन राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अध्ययन का महत्वपूर्ण पक्ष है। तो सॉन्डर सैंडरमैन या सॉन्डरमैन कहीं कहीं लिखा रहता है, तो ठीक है, सैंडरमैन या सॉन्डरमैन, तो ए ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। सेवेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन है, राज्य शोषक वर्ग की कार्यकारिणी समिति है, यह विचार किससे संबंधित है? राज्य शोषक वर्ग की कार्यकारिणी समिति है, यह विचार किससे संबंधित है? तो ये संबंधित था मार्क्सवादियों से, ठीक है। मार्क्सवादियों ने जो है राज्य को शोषक शोषक वर्ग की कार्यकारिणी समिति माना था, ठीक है। यह विचार जो है मार्क्सवादियों द्वारा दिया गया था, तो बी ऑप्शन आपका सही हो जा रहा है। सेवेंटी फोर नंबर है, आधुनिक राज्य के विकास के लिए कौन सा तत्व उत्तरदायी है? आधुनिक राज्य के विकास के लिए कौन सा तत्व उत्तरदायी है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। तो ए ऑप्शन में है वैज्ञानिक प्रगति, प्राचीन संस्कृति का पुनरुत्थान, राष्ट्रीय चेतना का विकास, धर्म का बढ़ता प्रभाव। तो कौन सा तत्व उत्तरदायी है? तो इसमें उत्तरदायी तत्व जो हो जाएगा आपका राष्ट्रीय चेतना का विकास, ठीक है। राष्ट्रीय चेतना का विकास, सी ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। सेवेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा दबाव समूह हिंसा के माध्यम का समर्थन करता है? कौन सा दबाव समूह हिंसा के माध्यम का समर्थन करता है? कौन सा दबाव समूह ऐसा है जो हिंसा के लिए जाना जाता है, हिंसा करवाना चाहता है? तो सही उत्तर हो जाएगा आपका संस्थागत, ठीक है। संस्थागत सम, दो दबाव समूह होता है वो अहिंसा के माध्यम का समर्थन करता है, ठीक है, संस्थागत दबाव दबाव समूह, ठीक है, तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा। सेवेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन प्रभुसत्ता के कानूनी सिद्धांत का लक्षण नहीं है? प्रभुसत्ता के कानूनी सिद्धांत का लक्षण नहीं है तो विभाज्यता होता है, ठीक है, विभाज्यता जो है प्रभुसत्ता के कानूनी सिद्धांत का लक्षण नहीं है, ठीक है। प्रभुसत्ता क्या होता है? एक सरकार जो बाहरी नियंत्रण से मुक्त होकर के, ठीक है, उत्तरदायित्व के बिना किसी राज्य में जो है सब कुछ करने की शक्ति का पूर्ण अधिकार रखती है, उसे ही जो है प्रभुसत्ता के रूप में जाना जाता है, ठीक है। तो जब दूसरे राज्य को भी अपने में मिला करके, ठीक है, किसी पर शक्ति का पूर्ण अधिकार जमाना जमाती है प्रभुसत्ता, जब ये कहता है तो उसमें जो है स्वाभाविक है विभाज्यता होगा नहीं, ठीक है, विभाजन का कोई नाम ही निशान नहीं होगा, ठीक है। तो इसमें पूर्णता होता है, अस्थायित्व तो होना चाहिए, ठीक है, सार्वभौमिकता होना चाहिए और इसमें विभाज्यता नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो बी ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये रहे महत्वपूर्ण पंद्रह प्रश्न। कैसा लगा वीडियो? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद।